नमस्कार। ऑनलाइन क्लास में आप सभी भैया बहनों का स्वागत है। पार्ट दो, भूमि, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन संसाधन। प्रथम भाग में हमने भूमि के अलग अलग प्रकारों के बारे में पढ़ा और भूमि पर कितने प्रकार जैसे जल है या कितनी प्रतिशत आबादी वर्ग रहती है उसके बारे में पढ़ा, संगन जनसंख्या, विरल जनसंख्या के बारे में। आज हम भूमि के लगातार समय के अनुसार होने वाले परिवर्तन के बारे में पढ़ेंगे। प्रथम चित्र में आप देखोगे, जैसे आपको देखते ही पता लग जाता है, जिसमें ज़्यादातर भूमि का उपयोग कृषि, आवास एवं चरागाह या वन्य भूमि के तौर पे ही उपयोग होता था। लेकिन वर्तमान समय में जैसे चित्र नंबर चार में यानी ज़्यादातर भूमि के ऊपर आवास बने हुए यानी मकान बने हुए बहुमंजिला, यानी ज़्यादातर भूमि का उपयोग आवास के तौर पे और कुछ भूमि शहरों में जैसे ये परिवहन के साधनों के तौर पे बाग बगीचे, कार्यालय वगैरह इस प्रकार के तौर पे भूमि का उपयोग अधिक हो रहा है गाँव की तुलना में। भूमि संसाधन का संरक्षण, बढ़ती जनसंख्या उसकी बढ़ती मांगों के कारण वन भूमि और कृषि योग्य भूमि का बड़े पैमाने पर क्या किया जाता है, विनाश किया जा रहा है। उसके स्थान पर भूमि के रहने के तौर पे बनाया जा रहा है या जैसे बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ वगैरह लगाने के तौर पे। ये इसी प्रकार ये लगातार चलता रहा तो भूमि का यानी संरक्षण इसको अपन किस प्रकार कर सकते हैं, तो उसके नीचे ये लाइन दी है, जैसे उसके लिए वन रोपण कर सकते हैं, भूमि सुधार कार्यक्रम है, रासायनिक कीटनाशक दवाइयाँ वगैरह है, उसका सीमित उपयोग है, अति पशुचारण पर रोक लगा सकते हैं। यानी भूमि संरक्षण के लिए उपयुक्त कुछ सामान्य ये तरीके हैं जो अपन के आज के समय में ज़्यादा उपयोगी है। ये करने से भूमि संसाधन का संरक्षण हो सकता है, नहीं तो आने वाले समय में बहुत ही भयंकर समस्याएँ सामने आ सकती है। जैसे मृदा, पृथ्वी के पृष्ठ पर दानेदार कणों के आवरण की पतली परत मृदा कहलाती है। ये भूमि से निकटता से जुड़ी हुई है। स्थल रूप मृदा के प्रकार को निर्धारित करता है। तो मृदा के प्रकार भी अलग अलग है। मुख्य तौर पर इसको दो भागों में बांटा जाता है। ये प्राकृतिक एक रंग के आधार पर मृदा को बांटा, जैसे रंग के आधार पर कह सकते हैं लाल मिट्टी, काली मिट्टी, इस प्रकार मृदा। और प्रकृति के आधार पर रेतीली मिट्टी, बालू मिट्टी, इस प्रकार। आगे है जैसे ये भूमि की यानी मृदा परिच्छेदिका, इसमें ऊपरी परत पर जिसमें वनस्पति और ह्यूमस के साथ ऊपरी है मृदा है, उसके नीचे जैसे बालू और उसके नीचे जैसे अपसहित चट्टानी पदार्थ।
अब से कहते किसी इस प्रक्रिया को ध्यान रखना है तो इसमें ये लिखा गया है, शब्दावली के अंदर लिखा है, तापमान परिवर्तन, तुषार क्रिया, पौधों, प्राणियों और वनस मनुष्य की क्रियाकलापों द्वारा अनावरित शैलियों का टूटना, ये या उसका से या न होना, से होना। इस प्रकार। और उसके अंतिम भाग में नीचे है जनक चट्टानें। तो और इसी के नीचे की तरफ जैसे भूमि की खुदाई करेंगे तो वहाँ पर जैसे कई प्रकार के पदार्थ निकलते हैं, जैसे जल भी हो सकता है, गैस भी है, या जैसे तेल वगैरह भी निकलते हैं। ये भूमि के अलग अलग क्षेत्रों में है। और केवल एक सेंटीमीटर मृदा को बनने में सैकड़ों वर्ष लग जाते हैं। और नीचे ये लिखा है मृदा को प्रभावित करने वाले कारक, जिसमें अलग अलग मुख्य तौर पे हैं, जिसके बारे में अपन पढ़ेंगे। ये ये शब्द आया जैसे अपक्षय, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा पृथ्वी की सतह पर मौजूद चट्टानें होती है वो टूट फूट होती है। और ये अपरदन से अलग है क्योंकि इसमें टूटने से निर्मित भू पदार्थों का एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरण या परिवहन नहीं होता है। वह अवघटना इन सितु अपने ही स्थान पर होती है। इसके बाद निर्मित पदार्थों का कुछ हिस्सा अवश्य अपरदन के कारकों द्वारा परिवहन हेतु उपलब्ध हो जाता है। इसको भी मुख्य तौर पे अलग अलग जैसे वातावरण का तापमान है, नमी है, चट्टानों की संरचना है, दाब है और विविध रासायनिक या जैविक कारक एक साथ मिलकर कार्य करते हैं। ये अपक्षय भी तीन प्रकार का है, भौतिक, रासायनिक एवं जैविक। अब आगे आता है जैसे मृदा को प्रभावित करने वाले कारकों में, जिसमें एक तुषार प्रक्रिया दी गई है अपक्षय के साथ, यानी मृदा बनने के निर्माण में। तो इसमें तुषार क्रिया कहते किसे, जिसे हवा में मिले हुए भाप के अत्यंत सूक्ष्म अणु जो ठंडक के कारण पृथ्वी पर सफ़ेद तरह यानी ऊपरी परत के तौर पे जम जाते हैं, यानी हवा में जो उड़ने वाले जलकण होते हैं ना, जम जाने के फलस्वरूप जमीन पर गिर पड़ते हैं। जैसे उनकी जो लाक्षणिक रूप से ऐसी बात जो किसी चीज़ को नष्ट कर दे। तो इस प्रकार ये मृदा का निर्माण होता है। अब उसमें साथ में मृदा को प्रभावित करने वाले कारकों में सबसे पहले आता है ऊंचा, यानी ऊंचाई पर भी वो भी उसको प्रभावित करते हैं। जैसे देखो पहाड़ी क्षेत्र होते हैं तो वहाँ ढाल ज़्यादा होती है, ढाल होने के कारण अपने भारत की ज़्यादातर नदियाँ जो भी निकलती है वो सब के सब पहाड़ी क्षेत्रों से निकलती है, जिसके कारण पानी अपने साथ उस मिट्टी को ले आता है, जिस कारण मृदा की गहराई पहाड़ी क्षेत्रों में क्या हो जाती है, कम हो जाती है, और मैदानी क्षेत्रों में मृदा की गहराई हो जाती है अधिक।
और तीव्र ढाल होने के क्षेत्र में पानी के बहाव के कारण जैव पदार्थों का वहाँ पे जमाव नहीं हो पाता है, जिससे उसमें मिट्टी में उपजाऊपन की मात्रा बहुत कम होती है। साथ में आता है जलवायु। जलवायु के प्रमुख तत्व होते हैं तापमान एवं वर्षा। मृदा के निर्माण को प्रभावित करते हैं। देखो, ज़्यादातर वर्षा जहाँ ज़्यादा अधिक होगी, वहाँ सूक्ष्म जीव जंतु अधिक होते हैं, क्रियाशील होते हैं। इसी कारण जीवाश्म पदार्थों का जमाव नहीं हो पाता है। और वहीं अधिक तापमान वाले क्षेत्रों में मृदा से क्या हो जाती है, नमी गायब हो जाती है। जैसे आप बाड़मेर क्षेत्र में इस प्रकार देख सकते हो, ज़्यादातर गर्मी अधिक होने के कारण या तापमान अधिक होने के कारण यहाँ ज़्यादातर मिट्टी है, उसके प्रत्येक कण भी अलग अलग है, उसमें जीवाश्म मात्रा बहुत कमी होती है। और एक तरह जैसे समुद्र की नदियों के किनारों के आसपास भूमि में जीव, सूक्ष्म जीव जंतु अधिक क्रियाशील रहते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप लेटराइट जैसे कम उपजाऊ मृदा का निर्माण होता है। साथ में आता है जनक चट्टान। लाखों वर्षों के पश्चात चट्टानों के टूटने फूटने से प्राप्त अवशेष से ही मृदा का निर्माण होता है। तो मृदा एक बनने में भी कई सैकड़ों वर्ष लग जाते हैं। पहले आपने पढ़ा एक सेंटीमीटर बनने में कई वर्षों लग जाते हैं मृदा का निर्माण होने में। तो इसमें जनक चट्टानें भी है, साथ में वनस्पति है, वन्य अन्य जैविक पदार्थ, वनस्पति और जीव जंतुओं के सड़े गले अंश मृदा में मिलकर मृदा को पोषक प्रदान करते हैं। जिस किसी भी मिट्टी में जितनी अधिक मात्रा में वनस्पति एवं वन्य जीव पदार्थ मिले होंगे, उस मिट्टी की पोषकता उतनी ही अधिक होगी। अब आगे पढ़ते हैं, ये मिट्टी के प्रभावित करने वाले कारक एवं मिट्टी के निर्माण के बारे में पढ़ा। अब आगे आता है भूस्खलन, यानी ये इसको सामान्य तौर पे अपन कह सकते हैं जैसे पहाड़ी क्षेत्रों में ये भूस्खलन अधिक होता है, क्योंकि वही ये भाग है जो अधिक वर्षा या भूकंप के कारण एक पहाड़ का कुछ हिस्सा टूटकर ढलान वाले क्षेत्र में आ जाता है, जो मार्ग को अवरुद्ध कर देता है। और जिसमें एक उदाहरण के तौर पे नीचे लिखा है, एक वस्तु स्थित अध्ययन हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में रेंकांगपियो के निकट पंजी गांव में बड़े भूस्खलन के कारण राष्ट्रीय राजमार्ग 22 है, जो पुरानी हिंदुस्तान तिब्बत सड़क का 200 मीटर तक का एक भाग है, नष्ट हो गया। तो ये भूस्खलन की सामान्य प्रक्रिया जैसे इसमें आने का मुख्य कारण ये भूकंप है, बाढ़ वगैरह है, या ज्वालामुखी फटने उससे घटित होते हैं, या अधिक वर्षा होने के कारण जो उसके कारण मिट्टी पहाड़ी की बह जाती है तो कुछ पहाड़ का हिस्सा टूट कर मलबा जो नीचे जहाँ सड़क मार्ग वगैरह बने वहाँ पर आके गिर जाता है, जिसके कारण वो कुछ समय के लिए उनका लोगों के मार्ग में अवरोध प्रदान कर देते हैं।
अब आते हैं इस प्रकार की भूस्खलन को रोकने के लिए क्रियाएँ क्या कर सकते हैं, रोकने के लिए अपने क्या क्या उपाय कर सकते हैं। तो सबसे पहले लिखा है भूस्खलन प्रभावित क्षेत्रों का मानचित्र ऐसे मुख्य चिन्ह स्थान है जिनको अंकित करना चाहिए, यानी कहाँ कहाँ ऐसे क्षेत्र है जहाँ पर ये भूस्खलन अधिक मात्रा में होता है। फिर उसको ये भूमि को घिसकने से बचाने के लिए प्रतिदारी एक दीवार होती है, यानी पहाड़ी क्षेत्र के पास पास में इस प्रकार एक दीवार बना देना चाहिए जिससे वो मलबा आता है तो वो दीवार के पीछे ही रहे, वो सड़क के ऊपर ना आए। और यह तीसरा उपाय जैसे इसमें कह दिया जिसमें सबसे अधिक है, मुख्य तौर पे आजकल ये प्रभावित ज़्यादा है, मिट्टी के अपरदन को रोकना है तो अपने को अधिक से अधिक मात्रा में वनस्पति यानी पेड़ पौधे अधिक से अधिक लगाने पड़ेंगे। जैसे अपने पश्चिमी इलाकों में भी ले लो, बाड़मेर जैसलमेर में पेड़ पौधों की संख्या बहुत कम होने के कारण तो इसमें मिट्टी का अपरदन होता है अधिक। मुख्य देख लो आप, जैसे हवाएँ थोड़ी चलती है तो रेत एक स्थान से दूसरे स्थान चलती रहती है, हवा में उड़ती रहती है। तो इस प्रकार ये न्यूनीकरण क्रियाविधि है जिसके माध्यम से भूस्खलन को जो मुख्य कारक है उसको कम कर सकते हैं किस प्रकार। आगे आता है मृदा निर्माण के कारक। इसमें आपको जैसे मैंने पहले बता दिया मुख्य बात में जैसे मिट्टियाँ जैसे किस प्रकार की, जैसे बात में जलोढ़ है, काली, लाल, लेटराइट, मरुस्थलीय, पर्वतीय प्रकार की मृदाएँ हो सकती है, हो सकती नहीं होती भी है इस प्रकार। अब आता है मृदा का निम्नीकरण एवं संरक्षण के उपाय। मृदा अपरदन क्षीणता मृदा संसाधन के लिए दो मुख्य खतरे हैं। यानी मिट्टी का अपरदन होता है, इसकी मुख्य दो ही चीज़ें होती है, प्राकृतिक या मानव। मुख्य इन दोनों के कारण ही ये सब समस्याएँ उत्पन्न होती है। जिसमें आपको लिखा है मृदा के निम्नीकरण में सहायक कारक जैसे वनोन्मूलन, यानी पेड़ पौधों के अति अधिक कटाई है, अति चारण यानी पशुओं को अधिक मात्रा में जो घास वगैरह होती है उसको अधिक मात्रा में चरा लेते हैं तो उसके कण मिट्टी के कण आपस में बंधे नहीं रह पाते, या रासायनिक उर्वरक खाद कीटनाशक दवाई उनका उपयोग अधिक लेते हैं, या वर्षा दोहन एकदम बाढ़ के ज़्यादा आ जाती है, भूस्खलन वगैरह बाढ़, इस प्रकार ये सब चीज़ें हैं जो उसमें मृदा का अपरदन यानी उसमें क्या कहते हैं वो अपरदन में सहायक हो जाते हैं। इसलिए क्या है मल्च बनाना, पेड़ पौधों के बीच अनावृत भूमि होती है, वहाँ जैविक पदार्थ जैसे प्रवाल से ढक दी जाती है, इससे मृदा की आर्द्रता रुक सकती है। अब इसमें ये दो मुख्य चीज़ें आपके सामने 2.5 और 2.6 क्षेत्रों में देखा है। जैसे पहाड़ी क्षेत्रों में है तो वहाँ पर किस प्रकार खेती की जाती है, तो सीढ़ी नुमा कृषि है, जहाँ इसमें लिखा है वेदिका फार्म वगैरह, या समुच्च रेखीय जुताई।
इस प्रकार समान तौर मात्रा में इस प्रकार जुताई समतल मैदान करके फिर की जाती, जिसमें इसमें वेदिका फॉर्म लिखा है, जैसे चौड़े समतल सोपान या वेदिका ढाल तीव्र ढालों पर बनाए जाते हैं ताकि सपाट सतह फ़सल उगने के लिए उपलब्ध हो जाए और इससे पृष्ठीय प्रवाह या मृदा अपरदन क्या हो जाता है, कम हो जाता है, इससे मिट्टी का कटाव नहीं हो पाता है। दूसरा लिखा है समोच्च रेखीय जुताई, जिसमें एक पहाड़ी ढाल पर समोच्च रेखाएँ, रेखाओं के समानता जुताई ढाल से नीचे बहते जल के लिए प्राकृतिक अवरोध का निर्माण करती है। और तीसरा इसमें एक और दिया दो पॉइंट सात, जिसमें रक्षक मेखलाएँ जैसे अपने खेत के चारों तरफ़ इस प्रकार यानी लाइनदार पेड़ पौधे लगा दे, जिससे तेज गति में पवन चलती है तो उससे मिट्टी का अपरदन नहीं हो पाएगा। ये आपने सामने है उदाहरण लिखे हैं, अलग अलग प्रकार बताएँ जिससे अपन भूमि का किस प्रकार अपन उसमें अपरदन को रोक सकते हैं। इसके तौर पे अपन क्रियाकलाप दिया एक, जिसमें दो अपन को चीज़ें यानी लेनी है, दो अलग अलग ट्रे लेनी है। तो एक ट्रे में यानी दोनों ट्रे के कॉर्नर पे पाँच छः छोटे छोटे छिद्र कर दो और एक में फिर रेत भर दें, दोनों में रेत भर दें और एक में बिल्कुल रेत ही भरनी है और दूसरे में रेत के साथ उसमें गेहूँ के या कोई भी पौधे या छोटे छोटे बाजरे भी उगा सकते हैं। अब उग जाने के बाद चार पाँच दिन बाद उसमें दोनों में जैसे बराबर मात्रा में पानी डालेंगे और ट्रे को थोड़ा सा तिरछा रखेंगे तो एक उस कॉर्नर से जहाँ से छिद्र है तो वहाँ से पानी निकलता है तो साथ में मिट्टी भी अधिक मात्रा में निकलती है। और एक है जिसमें ब के अंदर है तो उसमें मिट्टी के कण आपस में क्या है, खेती के उसमें फ़सल ये उग जाने के बाद वो आपस में कण बन जाते हैं, जिसके कारण वो कण भी अलग अलग नहीं हो पाते। तो इस प्रकार का भी अपन प्रयोग कर सकते हैं घर पे। आगे के भाग के लिए अपन अगले भाग में पढ़ेंगे। तो नमस्कार। और इसमें मुख्यतः जो जो प्रश्न बने, जैसे आप कह सकते हैं, जैसे ये इस प्रकार का अपना चार्ट वगैरह इस प्रकार एक कॉपी में बना सकते हैं। और ये चित्र है भूमि उपयोग में समय के अनुसार होने वाले परिवर्तन। तो इसमें भी आपको लगभग पाँच उदाहरण इस प्रकार अलग अलग बताने हैं। प्राचीन समय में भूमि का उपयोग किन चीज़ों में अधिक होता था और वर्तमान समय में अलग अलग धीरे धीरे भूमि के उपयोग में क्या परिवर्तन आई। और तीसरा है इसमें मृदा निर्माण के कारक और साथ में उसको यानी उसके उपाय, उसको रोकने के लिए अपन क्या कर सकते हैं, भूमि का अपरदन हो रहा है उसको रोकने के लिए अपन क्या कर सकते हैं। तो इस प्रकार की ये अपने कॉपी के अंदर करने हैं। नमस्कार।